Hello and welcome to my channel Ayaka the creative side. आज हम बनाएंगे Blue pottery Art. तो आप अगर मेरे चैनल पर न्यू हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें और न्यू वीडियोस अपडेट के लिए bell icon को ऑन कर लें। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए हमें मेन मटेरियल्स चाहिए acrylic paints, paint brushes, marking pencil, sponge, ceramic plate, three D liners, varnish spray, double sided foam tape and scissors. तो सबसे पहले हम Sponge dabber बनाएंगे। इसके लिए हमें स्पॉन्ज का पीस लेकर उस पर सर्कल मार्क कर लेना है, सीजर से कट करना है और इसे एक सर्कल शेप दे देना है। डैबर की सहायता से हमारी जो पेंट होता है उसकी फिनिशिंग बहुत अच्छी आती है। अब हम इसके स्पॉन्ज के सेंटर में एक कट मार्क कर लेंगे और हमारा जो भी वेस्ट स्केच पेन है उसे कट करके फेविबॉन्ड लगा के अच्छे से स्टिक कर लेंगे। आप चाहें तो वेस्ट पेंसिल, वेस्ट स्ट्रॉ, जो भी थोड़ा हार्ड पाइप जैसा हो उसको आप वहाँ पे स्टिक कर सकते हैं सेंटर में, जिससे कि Sponge dabber को यूज़ करना आसान हो जाता है। आप डिफरेंट साइजेस, शेप्स के डैबर बना सकते हैं जो हमारे किसी भी क्राफ्ट प्रोजेक्ट में बहुत यूज़फुल होते हैं। Blue pottery plate बनाने के लिए हम सबसे पहले एक सेरेमिक प्लेट लेंगे जिस पर वाइट acrylic पेंट को हमारे होममेड Sponge dabber से कोट करेंगे। इस पे एक कोट सूखने के बाद दूसरा कोट कर सकते हैं जिससे अच्छा फिनिशिंग आएगा। अगर आपने ब्रश से एक्रेलिक कोट किया है तो कहीं कहीं पे जैसे ब्रश के स्ट्रोक्स आते हैं उसको डेवर की हेल्प से एक और कोट दे दें और सूखने दें। अब इस पर पेंसिल से जो भी डिज़ाइन बनाना है उसको ड्रॉ कर सकते हैं। आप चाहें तो इस पर, अगर आपका फ्लैट सरफेस है तो येलो कार्बन की सहायता से उसको ट्रेस कर लें। मैंने यहाँ पे दो प्लेट्स रेडी करके रखी हैं जिस पे मैं एक पे आपको Fevicryl थ्री डी लाइनर से आउटलाइनिंग करके बताऊंगी और सेकंड वन पे ब्रश से करना बताऊंगी। तो मैंने यहाँ पे सबसे पहले जो हमारा प्लेट है उस पे Fevicryl थ्री डी लाइनर से लाइनिंग करके बता रही हूँ जो ज़्यादा उभर कर आती है। Blue pottery में जनरली जो मेन कलर है वो ब्लू है, उसके साथ हम कॉम्बिनेशन में येलो, ग्रीन, ब्राउन, रेड का थोड़ा यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ सेंटर से आउटलाइनिंग देना स्टार्ट किया है। ऐसे ही अंदर से अगर हम बाहर की तरफ आउटलाइनिंग करते हैं तो हमारी मिस्टेक्स होने के चांसेस कम रहते हैं और कलर मर्ज नहीं होता है, स्मज नहीं होता। तो हमेशा अंदर से बाहर की तरफ आउटलाइनिंग करना स्टार्ट करें। और मैंने यहाँ पे लाइंस को थ्री डी लाइनर्स से स्मॉल डॉट्स, लीव्स, बर्ड्स और स्मॉल सर्कल से डिज़ाइन को फिल कर लिया है। अब मैंने इसे एक घंटे तक सूखने दिया है। इसके बाद जब ये सूख जाएगा तभी इस पर फर्दर कलर करना स्टार्ट करें तो ये अच्छा रहेगा। प्लेट अच्छी तरह सूख जाने के बाद मैंने यहाँ पर acrylic paints लेकर पेंट करना स्टार्ट किया है। सेंटर से मैंने जो फ्लावर बनाया है उस पर येलो कलर कर रही हूँ और यहाँ पे मैं येलो ग्रीन ब्लू का ही कॉम्बिनेशन यूज़ करने वाली हूँ। कहीं कहीं पे मैं रेड डॉट्स दूंगी जिससे कि डिज़ाइन थोड़ा खिल कर आएगा। तो ये बहुत ही सावधानी से जो हमारी आउटलाइनिंग है उसको बचाते हुए आप कलर कर सकते हैं। अगर कहीं पे कलर आ जाता है तो आप बाद में भी उसको आउटलाइन करके करेक्शंस कर सकते हैं। तो इसी तरीके से मैंने लीव्स, फ्लावर और जो हमारे पैटर्न है उसमें ग्रीन, रेड, येलो, ब्लू का कॉम्बिनेशन करके उसको फिल कर दिया है और अब इसे मैं दो तीन घंटे सूखने दूंगी। इसको अच्छे से सूख जाने के बाद आप इस पर वार्निश स्प्रे, वार्निश पॉलिश जो भी करना चाहें कर लें और इसे चौबीस आवर्स के लिए कलर्स को फिक्स होने के लिए रख दें। तो लीजिए, हमारा खूबसूरत सा प्लेट रेडी है। आप डिफरेंट डिफरेंट साइजेस में प्लास्टिक प्लेट पे, एम डी एफ शीट पे इसी तरीके से जो हमारी ब्लू आर्ट पॉटरी आर्ट है उसको बना सकते हैं। हमारा जो सेकंड डिज़ाइन है वो मैं डायरेक्ट ब्रश से बनाने वाली हूँ, जिसके लिए मैंने ट्रिपल ज़ीरो पेंट ब्रश का यूज़ किया है। इसके लिए मैंने जो पेंसिल से डिज़ाइन ड्रॉ किया था उस पर फाइन पेंट ब्रश से पूरी आउटलाइनिंग कर ली है। ट्राई करें कि लाइन को एक ही स्ट्रोक में बनाएं, एक ही बार में बनाएं, जिससे कि हमारा स्ट्रोक स्मूथ आएगा और देखने में हमारी जो लाइंस हैं वो बहुत अच्छी नज़र आएंगी। इसमें मैं यहाँ पे ग्रीन, येलो, रेड, ब्लू का यूज़ करने वाली हूँ, जिसमें कि मैंने जो फ्लावर्स हैं उनको येलो कलर कर लिया है, लीव्स को ग्रीन कलर का, डॉट्स में येलो, ग्रीन, रेड सब कलर यूज़ करने वाली हूँ। तो देखिए, मैंने सबसे पहले डॉट्स कर लिए हैं। जैसे मैंने येलो कलर का यूज़ किया है तो येलो कलर से सभी चीज़ें पहले फिनिश कर ली हैं। इसके मैंने बाद मैंने ग्रीन कलर से लीव्स और डॉट्स फिनिश कर लिए हैं और उसको सूख जाने के बाद जो हमारे डॉट्स बच गए थे उनको रेड कलर से फिनिश कर दिया है। अच्छा, जो हमारी जो बहुत सारी वाइट स्पेस दिख रही है उसको फिनिश करने के लिए मैं यहाँ पर जो हमारी ब्लू कलर हमने यूज़ किया था आउटलाइनिंग में, सेम कलर का यूज़ करते हुए इसको फिनिश करूँगी। तो मैंने जो लाइंस हैं जो हमारी, उनको थोड़ा थोड़ा छोड़ते हुए मैंने ब्लू कलर को फिल करना स्टार्ट किया है। ब्लू कलर फिल करने के बाद पूरी तरीके से हमारा हो जाएगा। उसके बाद इसको टू थ्री आवर्स का सूखने दें और इसके बाद हम वार्निश स्प्रे या पॉलिश से इसको कलर्स को फिक्स कर देंगे। इसको आप अच्छी तरह हैंग करने के लिए एक अच्छी क्वालिटी का डबल साइडेड फोम टेप आते हैं, उसको यूज़ करें और किचन में, लिविंग स्पेस में, कहीं भी आप जहां इसको डेकोरेट करना चाहें वहां आप लगा सकते हैं। आशा करती हूँ आपको ये ब्लू पॉटरी का वीडियो मेरा पसंद आया होगा। तो आपको इसके रिगार्डिंग कोई भी क्वेरी हो तो आप इसको कमेंट बॉक्स में लिखकर मुझे ज़रूर बताएं और मेरे चैनल पे अगर आप नए हैं तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। Thank you for watching. Have a nice day. Bye bye.